Hello friends, welcome back to my YouTube channel. हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप लोगों के लिए तीन दोस्तों की कहानी लाई हूँ जो झारखंड के ही एक बहुत ही hounted Highway की स्टोरी है। उस hounted Highway पे ये तीनों दोस्त जाकर के फंस जाते हैं और उनका सामना एक ऐसे भयानक चेहरे से होता है जिसे देख करके इन्हें उसमें अपनी मौत दिखती है और वो चेहरा एक की ज़िंदगी ले लेता है। बाकी दो दोस्त किसी तरीके से वहाँ से जान बचा करके भागते हैं। तो चलिए कहानी स्टार्ट करते हैं। ये तीनों दोस्त सतीश, सोनू और राजकुमार होते हैं जो रांची गए हुए थे। रांची अपने दोस्त के घर गए थे और ये वहाँ पे फर्स्ट जनवरी सेलिब्रेट करते हैं और सेलिब्रेट करने के बाद ये वहाँ से निकलते हैं। जब ये आ रहे थे तो ठंड बहुत ज़्यादा थी और कुहासा इतना तेज़ था कि इन्हें अपनी गाड़ी के सामने भी कुछ नहीं दिख रहा था। लेकिन ये तीनों अपनी गाड़ी को चलाए जा रहे। जैसे ही वो वहाँ पे पहुँचते हैं NH 33 कुहासे की वजह से ये तीनों रास्ता भटक जाते हैं। ये जाना होता है कहीं और और अपनी गाड़ी को कहीं और घुसा देते हैं। तो इन्होंने अपनी गाड़ी को दूसरे जग दूसरे रास्ते में घुसा दिया और ये जब अंदर बहुत ज़्यादा घुस जाते हैं तो इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि हम लोग आगे जाए, पीछे जाए या किधर जाए, क्योंकि इन्हें रास्ता मिल नहीं रहा था। ये उस जगह पर घुस गए थे किसी गलत जगह पे और इन्हें इस बात का आभास नहीं था कि ये रास्ता हमारे लिए बहुत ही ख़तरनाक साबित होने वाला है। जब ये अंदर घुस जाते तो वो चारों ओर जंगल ही जंगल था और जंगल के बीच में एक पतला सा रास्ता था और रास्ते के किनारे किनारे पेड़ लगी हुई थी। ये तीनों को वहाँ पे अजीब अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगती है। तो ये तीनों अब डरने लगते हैं। ये कहते हैं, यार हमें लगता है कि हम रास्ता भूल गए हैं। इन तीनों ने मैप में सर्च किया लोकेशन, लेकिन जो था वो काम करना बंद कर चुका था। मोबाइल में कोई नेटवर्क नहीं थी। अब सोचते हैं कि हम किधर चलाए। एक दोस्त कह रहा था, यार थोड़ा आगे चल, तो आगे जा रहे थे। फिर एक दोस्त कह रहा था, थोड़ा पीछे चल, कहीं से कुछ तो समझ आएगी, लेकिन इन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था। ये बार बार घूम करके एक ही जगह पे आ जा रहे थे कि सडनली उन्हें एक औरत वहाँ पे दिख जाती है और ये लोग सोचते हैं कि इस औरत से ही पूछ लेते हैं। तो वो लोग वहाँ उसे पूछते हैं कि इधर जाने का रास्ता क्या है। वो अंदर और दिखला देती है जंगल की ओर और, ये लोग अंदर घुस जाते हैं। और जैसे ही ये अंदर घुसते हैं कि सडनली वही चेहरा उनके सामने आकर के खड़ा हो जाता है और वो चेहरा बुरी तरीके से जला हुआ था। इस बार इन लोगों ने क्लियर उस चेहरे को देख लिया। ये देख करके ये तीनों दोस्त बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। उस बुरे और जले हुए चेहरे को देख करके इन तीनों की हालत ख़राब हो जाती है, इनके धड़कनें बहुत तेज़ धड़कने लगती है, बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। और वो कहती है कि तुम्हें और भी कुछ पूछना है क्या? ये तीनों समझ गए थे कि हमारे सामने साक्षात मौत खड़ी है, क्योंकि ये औरत हमारे कार से आगे कैसे आकर के खड़ी हो गई। अभी तो ये हमें बहुत पीछे मिली थी। वो तीनों कार स्टार्ट करने की बहुत कोशिश करते हैं पर वो कार स्टार्ट नहीं होती है और वो लगातार कांच पे हाथ मारना चालू कर देती है और अजीब तरीके से उन्हें देख करके हंस रही थी। उसकी हंसी इतनी खतरनाक थी कि ये तीनों बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और वो कहते हैं यार कार से निकल, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि वो कार का शीशा ही फोड़ देगी। वो तीनों बाहर निकल जाते हैं और दौड़ते हुए जंगल के अंदर एंटर कर जाते हैं और वो जैसे ही जंगल में घुसते हैं वहाँ उन्हें बहुत ही भयानक तरीके से एक एक्सीडेंट हुआ कार दिख जाता है। जब वो उस कार के अंदर झांक करके देखते हैं तो वहाँ उन्हें कोई नहीं दिखता है। वो सोचते कि ये कार किसकी है और इसके अंदर का ड्राइवर कहाँ गया। तो वहाँ पे उसे एक औरत रोती हुई नज़र आ जाती है जो नीचे बैठी हुई थी। तो ये लोग सोचते हैं कि हो सकता है इसी औरत का कार है और ये भी हमारी तरह ही रास्ता भटक गई है। वो लोग उससे पूछते हैं कि आप रो क्यों रही हैं? तो वो कहती है कि हमारे कार का एक्सीडेंट हो गया है, धुंध की वजह से मैं रास्ता भटक गई हूँ। वो लोग उसे कहते हैं कि ठीक है आप हमारे साथ चलिए। तो वो उनके साथ हो लेती है और जब वो उनके साथ आ रही थी तो वो बिल्कुल शांत हो जाती है और कहती है उधर से मत जाइए क्योंकि उधर वो औरत है। लेकिन वो लोग रास्ता बदल देते हैं। उसके कहने के अनुसार वो लोग दूसरा रास्ता पकड़ लेते हैं और जब वो दूसरे रास्ते से जा रहे थे कि तभी सतीश को ऐसा लगता है कि कोई उसका गला पकड़ लिया है। वो चीखना चाह रहा था पर वो चीख नहीं पा रहा था और सतीश वहीं पे धड़ाम से गिर जाता है। और जब ये दोनों दौड़ते हुए आगे निकल जाते हैं उस औरत के साथ तो सोनू कहता है कि यार सतीश कहाँ है? तो वो ऐसे देखते हैं चारों ओर, उसके बगल में वही औरत थी। वो कहती है अभी तो साथ में, चलिए थोड़ा पीछे जा करके देखते हैं। ऐसे ही ये लोग थोड़ी दूर आते हैं दौड़ते हुए तो इनकी नज़र पड़ती कि यार सतीश कहाँ है। तो ये तीनों फिर पीछे पलट करके दौड़ना चालू कर देते हैं। वो कहते हैं चलो पीछे चलते हैं। और जब ये पीछे दौड़ करके आ रहे थे कि तब तक इन्होंने देखा कि सतीश उधर से आ रहा है। ये लोग कहते हैं यार चल, तो सतीश कहता है यार इधर से नहीं इधर से चलते हैं, मुझे लगा कि इधर एक रास्ता है इसके लिए मैं इधर गया। लेकिन जैसे ही ये सतीश के साथ पीछे पीछे जा रहे थे कि इनका पैर किसी चीज़ से टकरा जाता है और सोनू धड़ाम से गिर जाता है। जैसे ही सोनू धड़ाम से गिरता है वो उठ करके खड़ा हो जाता है और उसे लगता है कि मैं किसी चीज़ से टकराया हूँ। चीज़ मीन्स पत्थर या लकड़ी से नहीं था, वो ऐसा लग रहा था कि कोई इंसान है जिसे मैं टकरा के गिरा हूँ।
और जब वो अपनी फ्लैश लाइट को जला करके देखता है तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, उसके फेस पे पसीना टपकने लगता है। इतनी ठंड में वो कांपने लगा था और हाँफ रहा था बहुत बुरी तरीके से। वो राजकुमार को कहता है कि यार देख नीचे, और जैसे ही वो नीचे देखते हैं कि वहाँ से सतीश जो होता है वो सडनली उनके सामने से गायब हो जाता है। ये देख करके वो दोनों बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और कहते हैं यार यहाँ से भागिए, जगह बहुत ही खतरनाक और भूतिया, हम बहुत ही गलत जगह पे फंस चुके हैं। और वो भागना चालू करते हैं और वो औरत उनके साथ रहती है और दौड़ते दौड़ते वो दोनों कार के पास पहुंचते हैं और उस औरत को भी अपने साथ बैठा लेते हैं। और उस औरत को लेकर के वो जैसे ही थोड़ी दूर आते हैं कि तभी उनकी नज़र उसके फेस पे पड़ जाती है। ये वही चेहरा था जिसे इन लोगों, जिससे डर कर ये लोग भाग रहे थे। वो चेहरा बहुत बुरी तरीके से जला हुआ था और वो हंसने लगती है। ये दोनों इतने ज़्यादा डर चुके थे कि इनके शरीर में खून का एक बूंद नहीं था, वो जम चुका था। और ये अब सोचते हैं कि आज तो हम गए। ये फिर से उस कार से बाहर निकलते हैं और दौड़ना चालू कर देते हैं और दौड़ते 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 ये किसी तरीके से हाईवे तक आते हैं। और वहाँ पे इन्होंने एक ट्रक ड्राइवर को हाथ दिया, लेकिन वो रुकता नहीं है क्योंकि वो इस जगह को अच्छी तरीके से जान रहा था। उनके दोस्त का कॉल आता है जो रांची में था और ये लोग कॉल उठाते हैं और उसे फ़ोन पे ही सारी बात बताते हैं। वो कहता है यार तू रुक, मैं दूसरी गाड़ी वहाँ पे भेज रहा हूँ और हम लोग आठ दस आदमी आ रहे हैं, वहाँ से हटना नहीं और तुम लोग हनुमान चालीसा पढ़ते रहना। जो ये लोग दोनों भूल चुके थे, इन्हें कुछ भी याद नहीं था कि हमें यहाँ पे कुछ पढ़ना भी है। ये लोग पूरी तरीके से ब्लैंक हो गए थे। तो उनके दोस्त ने जब उन्हें ये याद दिलाई तो वो दोनों ज़ोर ज़ोर से पढ़ने लगते हैं और वहीं पे खड़ा रहते हैं। बहुत देर के बाद एक कार उनके पास आकर के रुकती है और जिसमें उसका वही दोस्त बैठा हुआ था रांची का और छः सात लोग थे। तब इनके जान में जान आती है और वो लोग कहते हैं कि चलो देखते हैं कहाँ क्या है। और ये लोग उस कार को लेकर के आते हैं और उसे फॉलो करते हुए वो फिर से रांची बैक वापस चले जाते हैं और कहते हैं कि यार आज हम लोग ज़िंदा नहीं होते, अगर तू हमें कॉल नहीं करता तो आज मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने अपने साक्षात मौत को सामने देख लिया है। वो औरत हमें मार ही डालती, उसने सतीश को मार दिया है, अब हम सतीश के घर में क्या कहेंगे। निखिल वो कहता है कि कोई बात नहीं है, ये एक एक्सीडेंट था, हमें अपने घर में बताना होगा और हम उन्हें कॉल कर देंगे, क्योंकि सतीश के साथ तुम दोनों भी मरने वाले थे, अगर मैं सही समय पर कॉल नहीं करता तो, तो तुम दोनों आज यहाँ पे ज़िंदा नहीं होते। तो पहले चलो घर। और वो लोग सतीश के बॉडी को साथ ले लेते हैं और अपने घर चले जाते हैं और सुबह वो फिर वहाँ से सीधे अपने गांव वापस आते हैं रांची से।
ये घटना उनके लिए ज़िंदगी का एक बहुत ही बड़ा दुखद और भयानक घटना घट गई थी। Thanks for watching this story guys. अगर आपको हमारी ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं आप लोगों के साथ आगे तक।